यह दोस्तो आज हम दिखाएंगे बफ करके किसका सरफेस चिकना और समूत कैसे किया जाए मतलब पालिश करके दिखाएंगे बफ का पूरा प्रोसेस और यह हमारे एक मित्र ने बनाया है जो कारीगर है मनसूर अली तो इन्होंने बनाया है इसको पीतल में और यह तोपाज है तोपाज इस्टोन में है पीतल में बनाया गया है बहुत अच्छा बना है और इसको हम और ही बेटर कर देंगे इसको पालिश करने के बाद तो आप देखते रिए हमारे वीडियो को दोस्तो आप हमारे वीडियो देखते रहे हैं हम कैसे इसको बफिंग करते हैं तो अब हम कर रहे हैं मसीन स्टार्ट अब यह मैं इसको चिकना कर रहे हैं दोस्तो अब देख सकते हैं कि हमारा चिकना धिरे-धिरे हो रहा है जो रेती फाइल की जो निसान थी और वो धिरे धिरे हाईडोरा है मिट रहा है इसमें अभी आओ दोस्तों स्टाइडिंग आएगी अभी हम दिखा रहे हैं कैसे आएगी तो आप देख सकते हैं दोस्तों इसके अंदर ये मैटल फिनिस शैनिंग आ चुकी है जो की बहुत ही बेटर है अभी इसको हवी हम और शैनिंग लाने वाले हैं तो कैसे लाएंगे तो बने लिए वीडियो में यह देखिए दोस्तों एक कमपाउंड का इस्तमाल करेंगे अब हम इसी पर करेंगे वीडियो में बने लिए कुरा प्रोसेस देखिए अब दुमारा कमपाउंड लगाने से जो हर्विका बाकी रह गया है वो भी सर्थेस दम चिक्कन हो जाएगा और मस्त दम आएगा पहुत ही बेरी क्वाल्टी इतना चिकना एक फिसल जा रहा है आप देख सकते हैं पॉलिस का मज़ा तभी है जब इसमें आपकी परच्छाई प्रतिबंद बनने लगे है तभी बेस्ट पालिस होता है और यह अब रियल्टी सोने जैसा लगने लगा बटे सोना नहीं है पितल है दोस्तो सोना सोना ही रहेगा पितल पितल ही रहेगा तो यह हो गया हमारा फिनिस तो यह पिस बनके तयार हो गया है इस पर पालिस भी हो गई है आप देख सकते हैं इस पर प्रतिबंदी जो दिखा रहा है हमारे फिंगर का यह इक वाल्टी होना चाहिए पॉलिस की और यह पालिस लाइम लंबे टाइम टक चलता है और इसको बनाना बहुत ही असान है दोस और इसमें देख सकते हैं बीना फर्षी का भी बनाया आए जिससे कम समय में बनाया गया है पस सेटिंग मस्त है सेटिंग बढिया करना चाहिए इसको जो बैठा हो एक रस होना चाहिए तो कारीगरी में यही से थोड़ा बारिकियां देखी जाती है तो वीडियो देखिए अगर बफिंग से मंदित कोई समय स्या हो किसी परकार के अगर आपको जांकारी चाह रहा हो तो आप कमेंट आप से कीजिए और हमारा वीडियो आप सेयर जरूर कीजिए जिससे हर भाई तक पहुँच सके यह जांकारी तो आप सभी का धन्यवाद वीडियो देखने के लिए हमने बफिंग में बहुत सारे बराइटी हैं लेकिन बहुत ही सरल तरीके से बफिंग करकर दिखाया है जिसे वीडियो आप पुरा अरश से देखिए